Hello everyone, welcome to KLAPSINDIA. I am C Aditya Pandey. हमने अपने लास्ट के कुछ वीडियोस में डिस्कस किया था कि फाइनेंस मिनिस्ट्री ने 20 लाख करोड़ का रिलीफ पैकेज अनाउंस किया है और उन्होंने किस इंडस्ट्रीज़ को टारगेट करके उसको बेनिफिट प्रोवाइड किया है। और अभी रिसेंटली आरबीआई गवर्नर ने भी अनाउंसमेंट करी है related to EMI repayment of loans और कुछ ऐसी अनाउंसमेंट भी करी हैं जहां पे रेपो रेट को डिक्रीज़ किया है। तो आज मैं आपसे इस वीडियो में उन्हीं की डिटेल एनालिसिस डिस्कस करूंगा और आपको वो कैसे बेनिफिट पहुंचा रही हैं ये भी मैं बताऊंगा। तो चलिए शुरू करते हैं। लॉकडाउन वन के टाइम पे आरबीआई ने हमें थ्री मंथ्स का मॉरेटोरियम पीरियड अलाउ किया था, जो कि लॉकडाउन फोर की अनाउंसमेंट के बाद ये पीरियड थ्री मंथ्स के लिए और एक्सटेंड कर दिया गया है, यानी कि अब ये पीरियड सिक्स मंथ्स का कर दिया गया है, एंडिंग ऑन थर्टी फर्स्ट of August. अब अगर बात करें इंटरेस्ट रेट की, तो इंटरेस्ट रेट लॉकडाउन वन में आपको क्लियर कर दिया गया था कि सिंपल इंटरेस्ट बेसिस पे आपका इंटरेस्ट कैलकुलेट होगा, जो आपकी फर्दर फ्यूचर इंस्टॉलमेंट में एडजस्ट कर दिया जाएगा। यहाँ पे ये भी इस अनाउंसमेंट में क्लियर कर दिया गया है कि जो इंटरेस्ट कैलकुलेशन होगी वो आपको इस टेन्योर के ओवर होने के बाद एक साथ पे नहीं करना है, ये भी आपके फ्यूचर इंस्टॉलमेंट में एडजस्ट कर दिया जाएगा। अब अगर आपको ये डाउट होता है कि अगर आपका इस स्कीम को ऑप्ट करने से एनपीए या आपका सिबिल ख़राब होगा, तो ऐसा कुछ भी नहीं है। इसमें आपका सिबिल बिल्कुल भी हैम्पर नहीं होगा और आपकी क्रेडिट वर्दीनेस मार्केट में बिल्कुल भी हैम्पर नहीं होगी। बट यहाँ पे देखने वाली बात यह है कि अगर आप किसी भी स्कीम को या किसी भी टर्म लोन की प्रीपेमेंट में सिक्स मंथ्स का मॉरेटोरियम ऑप्ट करते हो तो बैंक की नज़रों में आपकी रिस्क टेकिंग कैपेसिटी कम मानी जाती है। यानी कि फ्यूचर में अगर आप लोन के लिए अप्लाई करते हो तो बैंक इस चीज़ को कंसीडर करेंगे और थोड़ा कॉन्शियस रहेंगे कि आपको लोन ना दिया जाए या फिर जितने के लिए आप अप्लाई कर रहे हो उसके लिए कम लिमिट सैंक्शन की जाए। तो मेरा सजेशन ये है कि अगर आप कोई टॉपअप लोन ले सकते हो जो एमएसएमईज को प्रोवाइड किया गया है अभी रिलीफ पैकेज के अंडर, या कोई कोविड इमरजेंसी लोन जो बैंक्स दे रही हैं, कमर्शियल बैंक्स दे रही हैं, अगर आप ये ऑप्ट कर सकते हो तो आप अपनी वर्किंग कैपिटल को प्रोसेस करने के लिए या पे अपने टर्म लोन्स के रिपेमेंट के लिए या अपने बिजनेस को रन करने के लिए भी आप कोई टॉपअप लोन ले सकते हो और इस स्कीम से बच सकते हो। तो इससे क्या होगा कि आप अगर फ्यूचर में कोई भी लोन रेस करते हो तो आपको ईजिली बैंक अलाउ कर देगा वो। यहाँ पे दूसरी मेजर अनाउंसमेंट है जहाँ पे आरबीआई ने रेपो रेट और रिवर्स रेपो रेट को 40 बेसिस पॉइंट से रिड्यूस कर दिया है। तो यहाँ पे ये अनाउंसमेंट आपको कैसे बेनिफिट देगी, इसके लिए हमें ये जानना ज़रूरी है कि रेपो रेट और रिवर्स रेपो रेट होता क्या है। रेपो रेट वो रेट होता है जिस रेट पे आरबीआई फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस और बैंक्स को मनी लेंड करती है, और रिवर्स रेपो रेट वो रेट होता है जिस रेट ऑफ इंटरेस्ट पे कमर्शियल बैंक्स और फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस आरबीआई को मनी लेंड करते हैं। तो सिंपल सा लॉजिक है, रेपो रेट के अकॉर्डिंग अगर आरबीआई फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस को कम रेट ऑफ इंटरेस्ट पे मनी लेंड करेगी तो अल्टीमेटली एंड कस्टमर जो बैंक का होगा उनको भी कम रेट ऑफ इंटरेस्ट पे लोन प्रोवाइड किया जाएगा।
तो यहाँ पे आपको ये मेजर बहुत अच्छा मेजर है कि इकोनॉमी में लिक्विडिटी बूस्ट करता है और बैंक्स के पास ज़्यादा से ज़्यादा पैसा रहता है क्रेडिट फाइनेंशियल फैसिलिटी प्रोवाइड करने के लिए। अब बढ़ते हैं हमारी नेक्स्ट अनाउंसमेंट की तरफ, जहां पे आरबीआई ने सिडबी यानी कि स्मॉल इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट बैंक को 15,000 करोड़ की क्रेडिट फाइनेंसिंग फैसिलिटी प्रोवाइड की है, जिसको फर्दर 90 डेज के लिए एक्सटेंड कर दिया गया है। और यहाँ पे ये क्लियर कर दिया गया है कि सिडबी एमएसएमई सेक्टर को इस फंड के थ्रू फाइनेंस प्रोवाइड कराएगी और उनके लोन को प्रोसेस करेगी और बिजनेस में हेल्प करेगी। आज की चौथी अनाउंसमेंट है एग्जिम यानी कि एक्सपोर्ट इंपोर्ट बैंक की, जिसमें एक्सपोर्ट इंपोर्ट बिजनेस को टारगेट किया गया है और वहां पे भी 15,000 करोड़ की लिक्विडिटी इन्फ्यूज की गई है और उनको export credit financing facility provide की गई है। हमारे आज की सेकंड लास्ट अनाउंसमेंट है जहां पे फिर से एक्सपोर्ट को टारगेट किया गया है और पोस्ट शिपमेंट प्री शिपमेंट के लिए जो क्रेडिट पीरियड अलाउ करती थी बैंक 12 मंथ्स तक के लिए, उस पीरियड को 15 मंथ्स तक के लिए अलाउ कर दिया गया है और ये क्लियर कर दिया गया है कि जो एक्सपोर्ट 31 जुलाई 2020 तक किए जाएंगे उनको ये स्कीम एप्लीकेबल रहेगी, यानी कि डेट ऑफ एक्सपोर्ट से आपको 15 मंथ्स दिए जाएंगे कि आप अपने क्रेडिट को क्लियर कर दें। अब बात करते हैं आज की लास्ट अनाउंसमेंट की, जहां पे ये बताया गया है कि ग्रुप एक्सपोजर लिमिट जो कॉर्पोरेट को दी जाती है, जहां पे जो ग्रुप कंपनीज होती हैं वो अपने रिस्पेक्टिव सब्सिडरी कंपनीज के थ्रू फाइनेंस को रेज करती हैं और अपनी क्रेडिट एक्सपोजर लिमिट को बढ़ाती हैं। तो इस लिमिट को 25% से 30% बढ़ा दिया गया है, जहां पे इसमें सीधा-सीधा मोटिव है कि कॉर्पोरेट्स को बेनिफिट प्रोवाइड किया जाए और उनको फाइनेंस प्रोवाइड किया जाए। ये 30% आपकी बैंक्स की टोटल कैपिटल बेस लिमिट का कैलकुलेशन है, जहां पे किसी भी एक पर्टिकुलर कॉर्पोरेट या ग्रुप कंपनी ज़्यादा से ज़्यादा 30% of the capital base of the bank he loan avail कर सकती है और इससे ज़्यादा लोन अवेल नहीं कर सकती है। तो आज इस video में मैंने आपसे आरबीआई की सारी मेजर अनाउंसमेंट डिटेल में डिस्कस करी और ये भी बताया कि यह आपको कैसे बेनिफिट प्रोवाइड कर सकती हैं। अगर आपको ये video यूज़फुल लगा हो तो इस video को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल बटन को भी प्रेस करें कि जैसे मैं कोई नया video अपलोड करता हूं तो आपको नोटिफिकेशन चला जाए और आप उस इन्फॉर्मेशन को जल्द से जल्द अपने लिए अपडेट कर सकें। Thank you.